हाय फ्रेंड्स, मैं ARTI, online preparation with ARTI में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि हमारा चंद्रयान सफल होता और जो लैंडर से संपर्क ना टूटता तो क्या होता नज़ारा, वो आप देख रहे हैं। जी हाँ, उस वक्त कल रात में हम यही नज़ारा बैठ के लाइव देखते हैं। तो दो कदम दूर रह गए, चंद्रमा की सतह से महज 2.1 किलोमीटर दूर लैंडर से संपर्क टूट गया। रात एक बज के अड़तीस मिनट पर रफ ब्रेकिंग की प्रक्रिया शुरू की गई। एक बज के अड़तालीस मिनट पर रफ्तार धीमी करने के लिए फाइन ब्रेकिंग प्रारंभ किया गया और रात एक इक्यावन बजे लैंडर से आंकड़े मिलने बंद हो गए। रात एक बज के चालीस मिनट पर चांद की सतह से 30 किलोमीटर दूर मौजूद विक्रम लैंडर ने नियंत्रित रूप से उतरना शुरू किया। इस दौरान इसकी रफ्तार 6 किलोमीटर प्रति सेकंड या 21,600 किलोमीटर प्रति घंटे रही। उतरने के लिए लैंडर में पहले से ही रफ ब्रेकिंग और फाइन ब्रेकिंग की प्रक्रिया प्रोग्राम की गई और इसकी रफ्तार धीरे-धीरे कम करने वाली शुरुआती रफ ब्रेकिंग प्रक्रिया सफल रही। चंद्रमा से 7.4 किलोमीटर की दूरी पर लैंडर की फाइन ब्रेकिंग प्रक्रिया शुरू हुई और इसी के बाद चंद्रमा से 2.1 किलोमीटर की दूरी पर लैंडर से isro का संपर्क टूट गया और इसके बाद जो भी हमें नज़ारा देखने को मिलता चंद्रयान का, चंद्रमा का, वो रह गया अधूरा। ठीक यही नज़ारा होता उस वक्त जब संपर्क नहीं टूटता लैंडर का isro से। यह भारत के लिए एक ऐतिहासिक दिन था। चांद पर उतर रहे lander vikram से भले ही संपर्क टूट गया, लेकिन सवा अरब भारतीयों की उम्मीदें नहीं टूटी। इस अभियान के जरिए isro ने जो उपलब्धि हासिल की है वह हर भारतीय के लिए गर्व की बात है। chandrayaan 2 में isro अपने मिशन से दो कदम दूर रह गया है। संशय कायम है, लेकिन भरोसा है कि जीत अवश्य मिलेगी। इसलिए और भी क्योंकि isro के साथ एक हाथ जुड़ी है कि उसके लिए हर चुनौती एक अवसर होती है। अभी स्पष्ट रूप से इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है क्योंकि लैंडर जो है वो परिक्रमा यानी चक्कर लगा रहा है। अगर आपने मिशन मंगल मूवी देखी होगी तो आपको याद होगा कि हताशा और निराशा के बाद ही उस मूवी में सफलता मिली थी।